अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब सही सलामत है। आज आपके साथ मैं banana bread roll recipe share करने जा रही हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कुछ बनाना लिया है मैंने और इसे अभी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो मैं आपको एक काट के दिखा रही हूँ किस तरह से इसे काट लेना है। सिर्फ बीच में से काट लेना है, उसके बाद टुकड़ों में काटे इसी तरह। तो इसी तरह सारे बनाना काट लेना है टुकड़ों में। उसके बाद मैं फ्राइंग पैन पर एक टेबलस्पून बटर डाल रही हूँ और बटर उसके बाद मैं जो केला काट लिया था, बनाना काट काट लिया था, वो मैंने डाल दिया है। और उसके बाद मैं दो टेबलस्पून हनी डाल रही हूँ। अगर आपके पास हनी नहीं है तो थोड़ा सा चीनी डालें, बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि केला मीठा होता है। तो इसे थोड़ी देर तक पकाना है, थोड़ा गलने तक। तो अभी देख रहे हैं थोड़ा सा केला नरम हो चुका है, लेकिन अभी थोड़ा सा और पकाना है क्योंकि अभी थोड़ा गीला गीला हुआ है, अभी थोड़ा सा सुखाना है इसे। तो ये तकरीबन हो चुका है। तो अभी देख रहे हैं थोड़ा सा सूख गया है, तो ये अभी बिल्कुल तैयार है। तो अभी मैं आग बंद कर रही हूँ और इधर मैं कुछ ब्रेड लिया है और ब्रेड का जो साइड का पोर्शन है मैंने काट लिया है और इसे अभी पतला करना है थोड़ा सा, इसलिए बेलन से थोड़ा सा बेल लेना है। बेलने से थोड़ा सा पतला हो जाएगा ये। तो पतला होने से इसका जो रोल बनाएंगे, रोल बनाना आसान होगा, नहीं तो ये टूटने का डर रहता है। अभी रोल करने के बाद मैं थोड़ा सा पतला हो गया है, तो इसमें मैं अभी केला डाल रही हूँ। जो मैंने केला पकाया था वो मैं डाल रही हूँ। तो इसमें बहुत ज़्यादा ना डालें, नहीं तो रोल बनाना बहुत ही मुश्किल होगा, ये फट जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ की जो ब्रेड है वो मैंने लिया है और इसे चिपकाने के लिए थोड़ा सा पानी लिया है एक कटोरी में। तो जो साइड का जो पोर्शन है उसमें पानी इस तरह लगाए उंगलियों से और उसके बाद चिपक लेना है, नहीं तो ये चिपकेगा नहीं अगर आप पानी ना लगाए। आप चाहे तो थोड़ा सा मैदा पानी में घुल घुल के भी लगा सकते हैं, पर मैं इसी तरह पानी से ही लगाती हूँ। तो अच्छी तरह इसे चिपकाए ताकि फ्राई करते वक्त तेल अंदर ना घुसे। अगर थोड़ा सा होल रह जाए या थोड़ा सा फट जाए तो इसमें फ्राई करते वक्त अंदर तेल जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा खाने में।
तो इसी तरह बनाना है। तो मैं आपको सारे अभी मैंने बना लिया है। तो यहाँ पे देखिए कुछ मैं बात बताना चाहूँगी कि जब फोल्ड करती हूँ तो कभी-कभी ये परफेक्ट नहीं बनता है, फट जाता है। तो इसी तरह अगर फट जाए तो आप एक्स्ट्रा थोड़ा सा ब्रेड हाथों में तोड़ के फिर पानी में डुबो के इसमें जो फटा हुआ जगह है उसे चिपका के लगाए। तो अगर इसी तरह लगाएंगे तो इसे परफेक्ट बनेगा और फ्राई करते वक्त इसमें जो होल है उसमें तेल नहीं जाएगा। तो अभी यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया। तेल को बहुत ज़्यादा गरम बिल्कुल ना करें, हल्का सा गरम होने जब हो जाए तब आपको ब्रेड रोल डालना है और फ्लेम बिल्कुल लो रखना है क्योंकि ब्रेड बहुत जल्दी जल जाता है। तो बिल्कुल कम हीट पर इसे फ्राई कर लेना है, तभी ये क्रिस्पी बनेंगे, नहीं तो बहुत जल्दी जल जाएगा, ये क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो हल्का सा जब ब्राउन हो गया है तो मैं अभी इसे पलट रही हूँ। इसे बिल्कुल लो हीट पर ही फ्राई करें, तभी ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। अंदर केले का जो पोर्शन है वो तो सॉफ्ट है, तो बाहर से ये जब क्रिस्पी बनेगा तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे दोनों तरफ से इसी तरह ब्राउन करें, फ्राई करें। तभी देख रहे हैं मैंने ब्राउन कर लिया है, ये बिल्कुल फ्राई हो चुका है। तो इसी तरह ब्राउन होने के बाद इस तेल से निकालें और गर्मा गर्म इसे सर्व करें। खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई करें आप इसे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएंगे। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ मैदे का पकौड़े और ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ प्याज स्लाइस करके लिया है, धनिया पत्ता लिया है और मिर्ची लिया है और थोड़ा सा अदरक मैंने ग्रेट कर लिया है और मिर्ची को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अदरक बिल्कुल डालें नहीं तो इसका जो टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और नमक डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से और हाफ टी स्पून में बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। प्याज, धनिया, मिर्ची और अदरक के साथ अच्छी तरह से इसे मिक्स करें और उसके बाद ही मैदा डालें, उससे पहले मैदा बिल्कुल ना डालें। तो मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अभी मैं मैदा डाल रही हूँ, तकरीबन एक कप में मैदा डाल रही हूँ इसमें। और मैदा डालने के बाद इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक बैटर तैयार करना है, गाढ़ा सा बैटर तैयार करना है। तो आप ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक गाढ़ा सा बैटर तैयार करना है। अगर आप ज़्यादा पतला करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेगा।
तो इसी तरह थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने बैटर तैयार कर लिया है। आप इसका कंसिस्टेंसी देख रहे हैं, बिल्कुल गाढ़ा है ये। इसी तरह गाढ़ा कंसिस्टेंसी रखना है, पतला बिल्कुल ना करें। तो ये अभी रेडी है फ्राई करने के लिए। इसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया है मीडियम हीट पर और चम्मच के साथ मैं मैदा डाल रही हूँ इसमें तेल में। बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा बड़ा ना करें, ना ही छोटा, मीडियम साइज़ का पकौड़ा बनाएँ और मीडियम आंच पर इसे फ्राई करते रहें। ये धीरे धीरे फूलेंगे क्योंकि बेकिंग पाउडर डाला है मैंने। तो अभी मीडियम टू लो हीट पर फ्राई करें, जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तब तक। और थोड़ा सा जब ब्राउन हो जाए इसे पलट लेना है। तभी थोड़ा सा ब्राउन हो गया है, मैं इसे पलट रही हूँ। और इसे पलटने के बाद लो हीट पर फ्राई करना है, तभी ये क्रिस्पी बनेंगे। तो अभी इसे लो हीट पर फ्राई करें और इसे लगातार इसी तरह चलाते रहे ताकि चारों तरफ गोल्डन ब्राउन हो हो जाए और क्रिस्पी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए। तो इसे लगातार इसी तरह फ्लिप करते रहे, चलाते रहे, पलटते रहे इसी तरह। तो गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, क्रिस्पी होने तक। अभी ये गोल्डन ब्राउन हो गया है और क्रिस्पी भी हो चुका है। तो मैं अभी इसे तेल से निकाल रही हूँ। अगर घर पे दाल वगैरह कुछ भी नहीं है तो मैदे से इस पकौड़े के बनाएं। अब इसका साउंड आपको सुनाई दे रहा है कितना क्रिस्पी बन चुका है। साउंड से ही आपको पता चल गया है ये कितना क्रिस्पी बन चुका है। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाना में। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगे। जा रही हूँ Shami kabab, और ये कबाब बहुत ही टेस्टी बनता है। बनाना उतना तकलीफदायक नहीं है, बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं अगर सही तरीके से आप फॉलो करके बनाएंगे। तो आप देख रहे हैं कितना रेशेदार होता है। Shami kabab हमेशा रेशेदार ही बनाए तो अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ़ किलो Mutton लिया है। आप चाहे तो बीफ इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो भी पसंद है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये मीट जो है बिना चर्बी का हो तो अच्छा होता है। तो इसे टुकड़ों में काट के अच्छी तरह से धो लेना है। फिर मैं इसको एक प्रेशर कुकर पर डाल रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक कप चना दाल लिया है और इसे अच्छी तरह से धो लेना है। तो इस चने दाल को अभी मैं डाल रही हूँ गोश्त के। चने दाल को भिगोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अच्छी तरह से धो लेना है। और उसके बाद हम यहाँ पे दो चॉप किया हुआ प्याज डाल रहे हैं, रफली चॉप किया हुआ।
अभी कुछ साबुत मसाले डालेंगे। यहाँ पे पाँच छः इलायची लिया है, छोटी इलायची, एक बड़े इलायची है और दस बारह लौंग है, कुछ काली मिर्च है, कुछ मेस है यानी जायफल के टुकड़े और एक टीस्पून जीरा लिया है और यहाँ पे दालचीनी लिया है तीन पीस। तो अभी हम इसे साबुत ही डालेंगे इस मसाले को यहाँ पे और उसके बाद डालूँगी यहाँ पे कुछ साबुत ड्राई चिली और रेड चिली और तेज़पत्ता, दो तेज़पत्ता। तो मिर्ची आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उतना ही डाल सकते हैं आप। उसके बाद मैं अभी और कुछ मसाले डालूँगी। तो यहाँ पे दो टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट डाल रही हूँ और उसके बाद नमक डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से। अगर नमक कम हो तो आप बाद में भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। एक टीस्पून जीरा पाउडर डाल रही हूँ। तो इस मसाला से ही कबाब में टेस्ट और फ्लेवर आते हैं, तो इस मसाले सही तरीके से डालें। तो अभी थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ। पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, फिर इसको पकाना है। इसे अच्छी तरह से पकाना है ताकि ये गल जाए, मीट भी, गोश्त भी गल जाए और दाल भी गल जाए। तो तकरीबन आठ दस हुइसल आने तक से पकाए। अगर गल के नरम हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी बॉईल करने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये पूरी तरह से बॉईल हो गया है, लेकिन इसमें अभी भी थोड़ा सा पानी है, हमें अभी पानी को सुखाना है। तो मैं आपको गोश्त को दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल नरम हो चुका है। तो अभी इस पानी को थोड़ा सा सुखाना है क्योंकि हमें इसे ग्राइंड कर लेना है, इसीलिए ज़्यादा लिक्विडिटी है, थोड़ा सा सुखाना है। और सुखाने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी तरह सुखाए, इससे ज़्यादा ना सुखाए क्योंकि हम जब इसे ग्राइंड करेंगे तो ये थोड़ा सा और ड्राई हो जाएगा। तो मिक्स अभी इसे ठंडा करना है, रूम टेम्परेचर पर लाना है। उसके बाद इसे मिक्सर जार पर ग्राइंड करें या पर आप या फिर आप सील पत्ता पर भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो ग्राइंड करने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये इसी तरह रेशेदार होना चाहिए। इसका जो मीट का जो रेशे है इसे बिल्कुल ख़त्म नहीं करना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है, बिल्कुल इसी तरह रेशेदार रखना है क्योंकि सभी Shami kabab रेशेदार ही अच्छा लगता है। तो अभी मैं एक अंडे डाल रही हूँ। अंडे बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना चाहे तो ना डालें। और यहाँ पे चॉप धनिया और चॉप पुदीने के पत्ते डाल रही हूँ।
तो अंदाज़े अंदाज़ के हिसाब से ये डालें। और यहाँ पे कुछ रेड चिली मैंने चॉप कर लिया है, इसका जो बीज है उसे निकाल के आप चाहे तो हरी मिर्ची डाल सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपको नमक कम लगे तो आप इस वक्त नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन और कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम पहले ही बॉईल करते वक्त मसाले डाल चुके हैं। तो अभी इसे कबाब का शेप दे रही हूँ मैं, आप कोई भी शेप दे सकते हैं, पर मैं राउंड शेप में कबाब बना रही हूँ। तो बिल्कुल इसी तरह सारे कबाब तैयार कर लेना है। उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये कबाब तैयार है फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल गरम कर लिया है फ्राइंग पैन पर और इसे मीडियम आंच पर फ्राई करना है अभी। तो जब तक इसे ब्राउन ना हो जाए तब तक इसे फ्राई करें। आप हाई हीट पर भी फ्राई कर सकते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है, तो इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसके ब्राउन करना है। तो आपको, आप अगर हाई हीट पर भी फ्राई करना चाहे तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो अभी देख रहे हैं कबाब बिल्कुल ब्राउन हो चुका है, तो ये अभी तैयार है। तो मैं इसे निकाल रही हूँ। तो Shami kabab अभी बिल्कुल तैयार है। तो आप इसी तरह ब्राउन होने तक फ्राई करें और इसे गर्मा गर्म परोसे प्याज के साथ। आप चाहे तो इसे चाय के साथ भी परोस सकते हैं, पुलाव के साथ, Biryani के साथ, जब जैसे चाहे आप इसे परोस सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ कद्दू के फ्राई। आप इसे पकौड़ा भी कह सकते हैं, fritters भी कह सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, कैसे बनते हैं देखते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे पका हुआ कद्दू लिया है, आपको पका हुआ कद्दू ही लेना है और छीलने के बाद इसको अच्छे से धो लेना है। उसके बाद पतला पतला स्लाइस कर लेना है। आपने यहाँ पे देख रहे हैं मैंने कितना पतला किया है। आपको इसे पतला ही करना है, नहीं तो ये पकेगा नहीं। आप जब फ्राई करेंगे कच्चा रह जाएगा तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो चलिए अब इसके लिए एक बैटर तैयार करते हैं। और बैटर के लिए मैंने एक कप बेसन लिया है। हूँ हाफ टी स्पून मैं कलौंजी ले रही हूँ और नमक डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से। कुछ मसाले डालूँगी अभी। तो वन थर्ड टीस्पून हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, half teaspoon red chilli powder डाल रही हूँ। तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डाल रही हूँ। तो अभी अच्छे से मिक्स करना है।
उसके बाद हम और कुछ मिलाएंगे। तो अभी हम इसे पानी डाल के एक बैटर तैयार करेंगे। ये बैटर ना ज़्यादा पतला होगा ना ज़्यादा गाढ़ा। तो इसे मिक्स करने के बाद हम और दो चीज़ें मिलाएंगे इसमें। तो अभी इसका जो बैटर है आप देख रहे हैं, इसी तरह पतला रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा बिल्कुल ना करें। तभी इसमें मैं हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ। तेल इसलिए डाल रही हूँ तो इससे जो ऊपर का जो फ्राई करते करने के बाद जो ऊपर का जो लेयर होगा बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप देख रहे हैं इसका जो बैटर है बहुत ही ज़्यादा ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो इसी तरह बैटर आपको तैयार करना है। तो अभी ये कद्दू फ्राई करने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल गरम कर लिया है। तो अभी कद्दू को मैंने बैटर पर ले इसी तरह कोट कर लेना है अच्छी तरह से। फिर इसे तेल में डालें। अभी आंच मीडियम होना चाहिए। जब आप कद्दू डालेंगे तो मीडियम आंच पर ही रखें। तो जब ये थोड़ा सा फूलने लगेंगे तो पलटने के बाद बिल्कुल लो हीट पर इसे फ्राई करेंगे। तो ऊपर से थोड़ा सा इसी तरह तेल डालें तो ये फूलने लगेंगे। तो आप देख रहे हैं धीरे धीरे ये फूल रहे हैं। तो जब ये फूल जाएगा तभी इसे पलटना है। तभी मैं इसे, मैंने इसे पलट लिया है, पलट रही हूँ। तो पलटने के बाद इसे आंच बिल्कुल लो करना है, नहीं तो अंदर कच्चा रह जाएगा कद्दू। तो इसे ब्राउन होने तक फ्राई करना है, लो फ्लेम पर ही अभी फ्राई करें। तभी देख रहे हैं ब्राउन हो चुका है, कद्दू फ्राई बिल्कुल तैयार है। तो इसी तरह कद्दू पकौड़ा बनाएं या फ्राई कहे आप, कुछ भी कहे, ये आप इसे ज़रूर ट्राई करें, खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएंगे। फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। तब तक आप खुश रहे और स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़।